नमस्कार दोस्तों, हेल्थ अपडेट में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। आज आप इस वीडियो में जानेंगे कि लोहे की कढ़ाई में भूल कर कभी नहीं पकानी चाहिए ये चीज़ें, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। iron की कमी से जूझ रहे लोगों को अक्सर लोहे के बर्तनों में खाना पकाकर खाने की सलाह दी जाती है। माना जाता है कि लोहे के बर्तन में खाना बनाकर खाने से सेहत को कई लाभ मिलते हैं और एक महिला के लिए रोजाना 18 mg iron की जरूरत होती है, जबकि चार महीने तक नियमित रूप से लोहे के बर्तन में पका खाना बच्चों को दिया जाए तो उनके हीमोग्लोबिन स्तर में भी सुधार आ सकता है। बावजूद इसके क्या आप जानते हैं कि खाना बनाते समय इन बर्तनों का सही तरीके से इस्तेमाल न कर पाने से आपकी सेहत से खिलवाड़ हो सकता है और आपकी सेहत किसी बड़ी मुसीबत में फंस सकती है। ऐसे में किन चीज़ों का ध्यान रखना है वो भी जानते हैं। लोहे के बर्तन में भूलकर खट्टी या एसिडिक चीज़ों को नहीं पकाना चाहिए। ऐसे भोजन लोहे के साथ रिएक्शन करते हैं, जिससे भोजन में धातु जैसी अप्रिय स्वाद पैदा हो सकता है। यही वजह है कि कढ़ी, रसम, सांभर या फिर टमाटर से बनने वाली तरी को स्टेनलेस स्टील के बर्तनों में ही पकाने की सलाह दी जाती है। लोहे की कढ़ाई में बनी हरी सब्जियों में ज़्यादातर कालापन आ जाता है। ऐसे में उसमें मौजूद iron और लोहे की वजह से होता है, जो सेहत के लिए सही नहीं है। सब्जियों के काले होने की दो वजह होती है, या तो बर्तन अच्छे से साफ नहीं हुआ है या फिर आपने खाना पकाने के बाद उसे लोहे के बर्तन में ही छोड़ दिया है। ऐसा बिल्कुल ना करें। लोहे के बर्तन में पकाया हुआ भोजन तुरंत किसी दूसरे कांच या फिर इनेमल के बर्तनों में डाल दें। रोजाना लोहे के बर्तन में खाना भी नहीं पकाना चाहिए। सप्ताह में केवल दो से तीन बार इसमें खाना बनाएं। लोहे के बर्तन को धोने के लिए हल्के डिटर्जेंट का इस्तेमाल करें। इन बर्तनों को धोते ही तुरंत किसी कपड़े से साफ कर दें। ध्यान रहे कि इन्हें धोने के लिए कभी भी खुरदरे या फिर स्क्रबर या फिर लोहे के जूने का इस्तेमाल ना करें। लोहे के बर्तन को अगर आप संग्रहित करके रखना चाहते हैं कि लंबे समय तक चले तो इन पर सरसों का तेल जरूर लगाते रहें, जिससे कि उन पर जंग ना लग सके। हमेशा बर्तन को साफ और सूखी जगह पर रखें, जहां पानी और नमी की वजह से उन पर जंग ना लग जाए। तो दोस्तों, आपने जाना कि लोहे की कढ़ाई में किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए और किन का नहीं। वैसे आपको क्या लगता है इस बारे में आप comment सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। मिलता हूं नए वीडियो के साथ। अगर जानकारी पसंद आए तो वीडियो comment और शेयर करना ना भूलिएगा। नमस्कार।